Hello friends, welcome back on my YouTube channel. तो दोस्तों, ये इस ड्रामा की एक्सप्लेनेशन का पार्ट नंबर टू है। अगर अभी तक आप लोगों ने फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है देन पहले आप वो देख लीजिए। साथ ही दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक भी क्या कीजिए। तो लास्ट एपिसोड में हमने देखा था किम युनजे पार्क मो यूल को अपना Fake Husband बना करके घर ले आती है और यूल घर आकर के जो ओवर एक्टिंग करना शुरू करता है मिस किम के कलीग्स के सामने, वो तो नेक्स्ट लेवल थी। वो इन्हें कहानी सुनाया जा रहा था और तभी किम चिल्ला करके कहती है कि बस कर दो, यहीं रुक जाओ। बस उसे गुस्से में देखते ही सबके सब घबरा जाते हैं और अब तो मिस किम के सभी कलीग्स उठ करके जाने लगते हैं, जबकि यूल कहता है कि मुझे छोड़ के मत जाओ वरना मैं तो गया समझो। मगर अब ये लोग जाने लगते हैं और मिस किम और यूल इन्हें बाहर छोड़ने के लिए जाते हैं। अब कलीग्स के जाते ही किम अपना सारा गुस्सा यूल के ऊपर उतारने लगती है। वो उससे कहती है, क्या कह रहे थे, मुझे वॉमिट आने लगी और उसके बाद मैं तुमसे कन्फेस करती हूँ। तब यूल कहता है, वो मैं कैरेक्टर में कुछ ज़्यादा ही घुस गया था और वैसे भी तुम परेशान क्यों हो रही हो, ये कौन सा सच है। तब किम कहती है, लेकिन उनके लिए तो यही सच है, और ये बताओ कि वो सड़ी हुई पिक्चर कहाँ से लेकर के आए। यूल कहता है, मैं मैगजीन का फोटो शूट करता हूँ तो जो सबसे बेकार मॉडल थी उसकी फोटो के ऊपर तुम्हारा चेहरा चिपका दिया, मगर मुझे डाउट था वो तुमसे तो सही ही दिखती है, तो कहीं कोई दिक्कत ना हो। खैर कोई दिक्कत नहीं हुई। किम को तो इसके ऊपर बहुत गुस्सा आ रही थी। तभी वो इसके हाथ में पैसे रख के कहती है, बहुत शुक्रिया, अब निकलो यहाँ से। तब यूल कहता है, अभी तो मेरे नूडल्स बचे हैं, चलो ऊपर चलते हैं। किम कहती है, जाओ यहाँ से, शुक्रिया। खैर अगली सुबह यूल मस्त पैकिंग कर रहा था अफ्रीका जाने के लिए, मगर किस्मत तो उसे पुलिस स्टेशन ले जाती है क्योंकि उसके डैड उनके ऊपर कुछ घपले का केस हो गया था और इन शॉर्ट वो बैंकरप्ट हो चुके थे। अचानक से बेचारा अमीर से गरीब हो गया और अपने डैड से पूछता है, आप ठीक तो है ना? उसके डैड कहते हैं कि तू अपनी मॉम का ध्यान रख, मैं जल्दी ये सब कुछ ठीक कर दूंगा। अब यूल जब घर पहुंचता है तो यहाँ से दो बंदे खड़े हुए दिखाई देते हैं। हाँ, वो इनसे पूछता है, यहाँ क्या कर रहे हो? तब ये लोग कहते हैं कि बस देखने के लिए आए हैं। यूल कहता है कि मेरा घर है, कोई घूमने की जगह नहीं। तब ये लोग कहते हैं, बहुत जल्द ये घर हमारा होने वाला है। खैर ये छोटू और लंबू दोनों ही लोन शार्क हैं। इस छोटू का नाम मिन्हो है और ये बॉस है, जबकि ये बड़ा वाला जुंजे है जो कि इसका चेला है। खैर अंदर से यूल की मॉम भी सुन लेती हैं। ये लोग बता रहे थे कि मिस्टर पार्क ने हमसे लोन लिया था और ये घर हमें सिक्योरिटी के लिए दिया था। अब जब वो हमें लोन नहीं चुका पाएंगे तो इसका मतलब ये घर हमारा हुआ। आंटी जी आके कहती हैं, ये क्या बोले जा रहे हो? यहाँ तो आंटी जी की तबीयत खराब हो जाती है जब ये लोग घर को तोड़ने की बात करते हैं। और अगला सीन हॉस्पिटल का दिखाया जाता है। एक्चुअली यूल के भाई की डेथ हो गई थी और उसकी अस्थियां इसी घर में दफनाई गई हैं, इसीलिए किसी भी कीमत पे आंटी तो ये घर छोड़ेंगी नहीं। अब यूल को ही कुछ करना पड़ेगा इस घर को अपने पास रखने के लिए, जब तक उसके डैड सब कुछ ठीक नहीं करते। खैर अब बेचारा जाकर के अपने जान से भी प्यारी बाइक को बेच देता है और इस लोन की एक किश्त चुका देता है। तब ये छोटू बॉस कहता है कि ये तो पहली किश्त है, तू बाकी के पैसे कैसे चुकाएगा? तब यूल कहता है तुझसे तो ज्यादा ही चिंता होगी मुझे। खैर आगे यूल अपने उन दोस्तों के पास जाता है जो कि हमेशा उससे मदद मांगते थे, लेकिन मुसीबत के समय में यूल की कोई मदद करके रेडी नहीं था। जैसे ही इन्हें पता चलता है कि यूल के डैड बैंकरप्ट हो चुके हैं। दूसरी तरफ मिस किम को भी बैंक से फोन आता है। बेचारी ये भी फाइनेंशियली बड़ी दिक्कतों में थी। अब अगले दिन यूल निकलता है नौकरी ढूंढने के लिए, लेकिन जहाँ जहाँ उसने काम किया है वहाँ वहाँ से ही मार्केट में उसके लिए इतनी बुराइयां फैल चुकी थी कि अब जब ज़रूरत थी तो कोई उसके नखरे की वजह से उसे काम ही नहीं देता है। गुस्से में ये जाकर के अपने पुराने बॉस का मुंह ही तोड़ाता है। खैर थक हार के ये अपने उसी वेडिंग फोटोग्राफर दोस्त के पास जाता है कुछ काम मांगने के लिए, तब वो इसे अपनी टीम में ज्वाइन कर लेता है। अभी इसे एक छोटे से कमर्शियल के लिए फोटो शूट करने के लिए जाना था। आज तक इतने नखरे सही नहीं ना किसी के, इसलिए बेचारा परेशान था कि तभी वहाँ फोटो शूट कराने के लिए जो मॉडल आती है वो यूल को अच्छे से जानती है क्योंकि वो क्लब में ही बारटेंडर का काम करती है। इसका नाम लीजन है। लीजन को भी यूल के बारे में सब पता था। बेचारी इसे एक टाइम का खाना ही खिला देती है। बेचारे के दिन अचानक से बदल गए थे और उसे एक माचिस के डिब्बे के साइज वाले घर में ही सोना पड़ता है। तो दूसरी तरफ मिस किम की जिंदगी भी ट्रैक पे नहीं थी। ऊपर से वो देखती है कि आज तो योंग का बर्थडे है, इसीलिए आज वो उसी रेस्टोरेंट में जाती है जहाँ ये अक्सर पहले जाया करते थे। यहाँ इनकी पुरानी लगी हुई फोटो देख करके वो इमोशनल हो गई थी और जब वो वॉशरूम से लौट रही थी तब देखती है कि योंग भी यहाँ पे आया था और उसी फोटो को देख रहा था। मिस किम को लगता है कि योंग अभी भी उससे प्यार करता है, मगर जब तक वो वहाँ पहुँचती है तब तक योंग गायब हो गया था। मगर उसने ठान लिया था बस बहुत हो गया, अब वो बहुत पैसे कमाएगी और योंग को वापस ले लेगी। तो बस वो रात को बैठ के दस तरीके सोचती है और सुबह सुबह वो दूध के पैकेट लेकर के लोगों के घर जा जा के बांटने लगी थी। और तो और ये दूध के पैकेट बांटने के बाद इसके अंदर इतना कॉन्फिडेंस आ जाता है कि जाकर के योंग और वो क्यों के आगे बोल देती है कि बहुत जल्द मैं अमीर बन जाऊंगी और इसके बाद तुम्हें वापस ले लूंगी, क्योंकि मुझे पता है कि तुम मुझसे ही प्यार करते हो। और रही बात पैसों की जिसके लिए तुम इसके पास गए हो, तो अब वो मैं इससे ज़्यादा कमाऊंगी। योंग इससे कहता भी है कि तुम ये सब कुछ क्या कर रही हो, मगर वो क्यों को तो इसकी सारी बातें ही हवाई लग रही थी। खैर मिस किम इनके सामने बड़ी टेंशन में जाती है, मगर जैसे ही बस देखती है उसके पीछे भागने लगती है। बस छूट गई तो नुकसान हो जाएगा। तो दूसरी तरफ यूल को जिसकी वेडिंग का फोटो शूट करना था वो कोई और नहीं मिस किम की कलीग जे ही थी। अब ये बेचारा बड़ा परेशान, काम भी करना है और इसकी नज़र में तो मैं तारे देखने वाला रिसर्चर हूँ। खैर फिर भी हिम्मत करके इसके सामने जाता है और जे ही कहती है अरे आप तो मिस किम के हस्बैंड है ना। यूल हाँ बोलता है और उसके बाद वो कहता है बहुत लंबी कहानी है। तब जे ही कहती है मैं समझ गई, बेचारे को कुछ समझाने की जरूरत ही नहीं पड़ती और इसे लगता है कि इसकी नौकरी चली गई है, इसीलिए तो मिस किम भी एक्स्ट्रा काम करती हैं। खैर आगे दिखाया जाता है वो क्योंग और योंग यूल को मिलने के लिए बुलाते हैं। एक्चुअली जब से योंग ने यूल का घर देखा है वो वहाँ पे ऑब्जर्वेटरी बनवाना चाहता है और यही वजह है उसकी ना शादी करने की, क्योंकि वो क्यों उसका ये सपना पूरा करने वाली है और इसके बदले में वो उसे नाम के लिए शादी करने वाला है। मगर वो घर जिसका है वो तो बेचने को रेडी ही नहीं है और यूल इनसे साफ मना करके यहाँ से चला जाता है। तो वहीं अगले दिन जेही वो मिस किम से बोलती है मैं कल तुम्हारे हस्बैंड से मिली थी, और मुझे तुम्हारा सच पता चल गया। मिस किम को तो लग रहा था इसे पता चल गया कि शादी हुई ही नहीं है और वो Fake Husband है। तो वो कहती है कि मैं कब से बताना चाहती थी, अच्छा है तुम्हें पता चल गया। वो रोने लगती है। तब जेही कहती है इसमें रोने वाली बात क्या है, मगर एक बात बताओ, तुम्हारा हस्बैंड वो तो रिसर्चर था, तो उसके पास इतना टाइम कहाँ से आया कि उसने फोटोग्राफी सीख ली। अब जाके मिस किम को पता चलता है कि इसे क्या पता चला है। तो दूसरी तरफ वो क्यों वो छोटू और लंबू से मिलती है और उनसे कहती है कि कुछ भी करो वो ये लोन ना चुका पाए ताकि ये घर मैं तुमसे खरीद लूं। तो दूसरी तरफ यूल की नज़र किम के वेडिंग फोटोशूट पे पड़ती है और उसे पता चल जाता है कि आखिर योंग ने उसे क्यों छोड़ दिया और उसके दिमाग में एक आइडिया आता है। तो दूसरी तरफ किम वो अपने मकान मालिक के बेटे बोंगू के साथ सब्जी खरीदने के लिए गई थी। वो नोटिस करती है कि बोंगू के पास इतना दिमाग है कि वो पैसे तो यूं ही कमा सकता है, मगर आलस के चक्कर में वो कुछ करता नहीं है। खैर जब वो घर पहुंचती है तो ये मकान मालकिन आंटी कहती हैं, जल्दी आओ मिस किम, तुम्हारा हस्बैंड इंतजार कर रहा है। किम हैरान कि मेरा कौन सा हस्बैंड इंतजार कर रहा है। जब अंदर जाके देखती है तो शॉक हो जाती है यूल को वहां देख करके। उसके बाद वो उससे कहती है जरूर ऊपर तो चलो। यूल कहता है हनी अंकल जी के पास थोड़ी देर बैठने दो, मगर ये इसे खींचते हुए ऊपर ले जाती है। अंकल आंटी कहते हैं नई नई शादी हुई है ना, मगर किम यूल से पूछती है कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो। तो अब यूल फोटो एल्बम निकाल के कहता है बस यही देने के लिए आया था। मिस किम कहती है वो तो तुम मुझे कहीं भी दे सकते थे, घर आने की क्या ज़रूरत थी। तो अब यूल कहता है अभी नीचे अंकल जी भी कह रहे थे तुम अकेली रहती हो, तुम्हारा हस्बैंड साथ में नहीं रहता, तो उन्हें भी अजीब लगता है, और अगर तुम्हारे घर में चोरी हो गई तो। तब मिस किम कहती है कहना क्या चाहते हो, साफ साफ कहो। यूल कहता है तो क्या मैं यहाँ नहीं रह सकता। मिस किम कहती है पगला गए हो क्या। यूल कहता है पूरी बात तो सुन लो, तुम्हारे पास एक रूम तो खाली होगा ही। मिस किम कहती है तो क्या मैं यहाँ पे कोई होटल चला रही हूँ, बकवास कर रहे हो, और भला मैं तुम जैसे अनजान आदमी के ऊपर यकीन कैसे कर लूँ। यूल कहता है तो मैं कौन सा तुमसे लिव इन में रहने की बात कर रहा हूँ। किम कहती है कि अपनी बकवास करना बंद करो और जब अंकल आंटी सो जाएं तो शांति से यहाँ से निकल जाना। तब यूल कहता है मुझे नहीं लगता कि तुम मुझसे इस तरीके से बात करने की पोजीशन में हो, अगर मैंने उन्हें सच बता दिया तो। मिस किम कहती है अच्छा धमका रहे हो क्या। यूल कहता है नहीं नहीं मैं तो बस बता रहा था, फिर तुम्हारे काम पे भी तो असर पड़ेगा, हमें एक दूसरे की मदद करनी चाहिए। तब किम कहती है क्या काम पे असर पड़ेगा, क्या वो मुझे निकाल देंगे, यहाँ पे लेबर यूनियन भी है, मैं सब देख लूंगी, मगर पहले तुझे देख लेती हूँ, निकल यहाँ से वरना छोड़ूंगी नहीं। और वो उसे सामान देके मारने लगती है, जिससे बेचारे को बोरिया बिस्तर लेके बाहर आना पड़ता है। और नीचे से अंकल आंटी देख रहे थे। तब यूल कहता है बस थोड़ी सी नाराज हो गई है, हमेशा मैं ट्रिप से बाहर जो रहता हूँ। वहीं खड़े होकर के कहता है हनी मुझे माफ़ कर दो और गेट खोल दो। अंकल कहते हैं हमेशा पतियों को ही झुकना पड़ता है। इस चक्कर में आंटी जी कहती हैं अंदर आओ अभी बताती हूँ। यूल मिस किम से कह रहा था अरे ज़रा मेरी बात सुनो, मुझे तुम्हें उस लड़के के बारे में बताना है जिससे तुम्हारी शादी होने वाली थी। वो एक लड़की के साथ मेरे पास आया था, बस इतने में ही ये गेट खुल जाता है और बेचारे का सिर फूट जाता है। खैर आगे वो सारी बात मिस किम को बता देता है कि कैसे वो क्योंग और योंग उसके पास आए थे उसका घर खरीदने के लिए।
क्योंकि वो लड़की वहाँ पे योंग के लिए ऑब्जर्वेटरी बनवाना चाहती है। यूल कहता है अगर मैंने मेरा घर बेच दिया तो गेम ओवर, फिर उन दोनों की शादी हो जाएगी और उसके पास इतना पैसा है कि मैं जितना मांगू वो उतना देने को रेडी है। मगर मैं तो तुम्हारी मदद करने की सोच रहा था, तो क्यों ना हाथ मिला लें, क्योंकि दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है। और तुम्हें देख के समझ में आ रहा है कि तुम अभी भी उस लड़के को पसंद करती हो। योंगिन इसकी बात मान लेती है और उससे कहती है पूरे दो सौ डॉलर लगेगा महीने का रेंट यहाँ रहने का। यूल कहता है अरे थोड़ा तो सस्ता कर दो, चलो कोई बात नहीं, रहने को तो दिया यहाँ पे। अब अगली सुबह से मिस किम तो फिर से वही दूध के पैकेट बांटने वाले काम में लग जाती हैं और आगे घर लौट करके वो खाना वगैरह बना करके बैठती है। तब ये जनाब उठ करके बाहर आते हैं और तब मिस किम कहती है खाने की तरफ नज़र डालने की कोशिश भी मत करना क्योंकि वो उन पैसों में इंक्लूड नहीं है। यूल कहता है हाँ ठीक है ठीक है, पता है मुझे, मुझे सुबह सुबह भूख भी नहीं लगती। वो पानी गर्म करने लगता है। तब किम कहती है कि गैस को स्लो करो क्योंकि इस गैस के पैसे मैं ही भरती हूँ। खैर तब यूल उससे कहता है सुबह सुबह इतना ठूस ठूस के कौन खाता है, मैं तो इमेजिन भी नहीं कर सकता। कि मैं इससे परेशान हो गई थी। खैर आगे जब वो काम के लिए जा रही थी तो वो बाथरूम से लगातार पानी की आती हुई आवाज़ें सुनकर के परेशान हो जाती है कि पानी का बिल तो बहुत आ जाएगा। वो उसे बाहर बुलाती है। वो कहता है क्या हो गया, मुझे ऐसे देखने के इरादे हैं क्या? तब किम कहती है क्या तुमने शावर लिया? तो अब शावर लेने से पहले उसके रूल भी जान लो। पहला स्टेप, पानी चालू करो और थोड़े से गीले हो जाओ। दूसरा स्टेप, टंकी तुरंत बंद कर दो। तीसरा स्टेप, साबुन लगाओ। चौथा स्टेप, पानी खोलो और तुरंत साबुन हटाते ही पांचवें स्टेप में उसे बंद कर दो। याद रखना कि एक बूंद पानी भी वेस्ट नहीं होना चाहिए। तब यूल उससे कहता है तुम्हारी अलग दादागिरी चल रही है, तुमने क्या मुझे ऐरा गैरा समझ के रखा है? मुझे लगा हम एक दूसरे की लाइफ में इंटरफियर नहीं करेंगे। तब मिस किम कहती है इसके पैसे मैं भरती हूँ। यूल कहता है तो हाँ कितने पैसे जाएंगे? तब किम कहती है पूछ तो ऐसे रहे हो जैसे भरने वाले हो। वो नीचे आ जाती है। खैर यूल तो जब काम पे भी जाता है तब सब कुछ गलत ही हो रहा था। वो कहता है सुबह सुबह उसका चेहरा देख लिया, कुछ भी ठीक नहीं हो रहा। वहीं मिस किम जब सब्जी लेकर के वापस लौट रही थी तो उसकी थैली फट जाती है और सब्जी नीचे गिर जाती है। तभी अचानक से वहाँ ये छोटू बॉस आकर के उसकी मदद करने लगता है और मिस किम इस अजनबी को देख करके हैरान हो जाती है। मगर ये छोटे बॉस का दिल तो लगता है मिस किम को देख करके उस पर अटक ही गया था। जाते जाते भी बस मिस किम को ही देखे जा रहा था। खैर असल में तो ये छोटू और लंबू इस एरिया में आए थे यूल के बारे में जानकारी निकलवाने के लिए। खैर अब रात को मिस किम अच्छा सा खाना लेकर के बैठ जाती है यूल के सामने खाने के लिए। भूख तो यूल को भी लग रही थी और इसे ऐसे खाता देख करके उसे गुस्सा आ रही थी, इसीलिए वो बार बार चैनल बदले जा रहा था। तब किम को गुस्सा आ जाती है और वो यूल से कहती है बार बार चैनल मत बदलो, इससे बिजली का बिल ज्यादा आएगा। तब यूल कहता है ठीक है पता है मुझे, मगर अब तो वो जानबूझ के बार बार चैनल बदलने लगता है, जिससे मिस किम को इसके ऊपर गुस्सा आने लगती है और वो गुस्से में उठ जाती है। खैर इसी के साथ ये वाले पार्ट की एक्सप्लेनेशन तो यहीं पे कंप्लीट होती है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलता है बहुत जल्द।